Hello everyone, welcome to Boson Meditech and I am Ravinder Pathak. Guys, आज के वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं MBBS study abroad good option और बैड ऑप्शन। काफ़ी पेरेंट्स से मेरी ओवर द कॉल, स्टूडेंट से ओवर द कॉल डिस्कशन होती है, आप लोग पर्सनली विजिट करते हैं हमारे ऑफिस, और ज़्यादातर पेरेंट्स और स्टूडेंट्स का एक कॉमन क्वेश्चन होता है कि सर MBBS abroad से करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, ऑप्शन कैसा है, अच्छा है, गलत है। तो मैं हमेशा ये कहता हूँ कि देखिए, अच्छा और गलत हर जगह होता है, हमने अपने फेवर में क्या लेना है ये हम पे डिपेंड करता है। लेकिन जहाँ तक MBBS study abroad की अगर मैं बात करूँ, MBBS study abroad good option और बैड ऑप्शन, तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। जो जो बातें मैं बताऊंगा आपको केयरफुली आप देखें, वीडियो को सुने और समझें और फिर डिसीजन लें कि क्या सच में MBBS study abroad करना सही है या गलत है, क्या गुड है क्या बैड है, क्या गुड है जो आप अपने फेवर में लेके सक्सेसफुल डॉक्टर बन सकते हैं। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ because MBBS study abroad में एक तो टाइम ज़्यादा लगने वाला है आपका। अगर इंडिया में साढ़े पाँच साल में एमबीबीएस होता है तो अब्रॉड से करके आएंगे तो साढ़े सात साल आठ साल तो आपका लगना ही है। टाइम मैटर करता है। फिर पैसा, पैसा भी आपका लग रहा है। अब पैसा एक बार अगर खर्च कर दिया जाए तो दोबारा अर्न कर लेंगे, लेकिन टाइम जो है एक बार चला गया तो चला गया। तो ये ऐसा डिसीजन है MBBS study abroad का जो केयरफुली लेना है, और डिसीजन लेते टाइम आपने किन किन बातों का ध्यान रखना है और फिर आपने अपने आप से पूछना है कि वो जो गुड ऑप्शन में बातें आती हैं वो आप फॉलो कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। अगर आप फॉलो कर सकते हैं तो MBBS study abroad एक गुड ऑप्शन है। गुड ऑप्शन कैसे है पहले मैं ये एक्सप्लेन करूंगा, फिर बैड ऑप्शन कैसे बन जाता है ये भी मैं एक्सप्लेन करूंगा, और ये मैं उन एक्सपीरियंस पे एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले मैं वो एक्सपीरियंस बता दूं आपको। मेरी फैमिली का कोचिंग इंस्टीट्यूट है जहां हर साल काफ़ी फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट आते हैं कोचिंग के लिए, एमसीआई एग्जाम के जो एग्जाम है उसके प्रिपरेशन के लिए, और बहुत से बच्चे फर्स्ट अटेम्प्ट में एमसीआई एग्जाम को क्लियर करते हैं, और काफ़ी ऐसे भी बच्चे हैं जो पाँच पाँच छः छः साल से अटेम्प्ट पे अटेम्प्ट दिए जा रहे हैं और उनका एमसीआई एग्जाम क्लियर नहीं हो पा रहा है। जो फर्स्ट अटेम्प्ट में एमसीआई एग्जाम को क्लियर कराए जिन बच्चों ने, जिन्होंने पीजी भी कर लिया है इंडिया से, उन्होंने किन बातों का ध्यान रखा, और जो एमसीआई एग्जाम क्लियर नहीं कर पा रहे उन बच्चों ने क्या गलती किया जो अभी वो रिग्रेट कर रहे हैं, ये सारे टॉपिक आज डिस्कस करेंगे। वीडियो इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो को जरूर आप लोग लास्ट तक देखिए। और ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ because genuinely मैं आज आपको चीज़ें बताने वाला हूँ कि आप एक अच्छे डॉक्टर कैसे बन सकते हैं, किन किन बातों का आपने ध्यान रखना है। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं MBBS study abroad. देखिए, अगर आप MBBS study abroad जा रहे हैं तो ये गुड ऑप्शन है, because आपको इंडिया में सीट नहीं मिल रही है, मेडिसिन का ड्रीम है, और अगर आपने ड्रीम फुलफिल करना है तो आपके पास एक बेटर ऑप्शन है MBBS study abroad से करने का। लेकिन ये बेटर ऑप्शन बेस्ट कैसे होगा? जब आप चाहेंगे। और आप कैसे चाहेंगे? आप सेल्फ स्टडी करेंगे, आप स्टडी करेंगे, आप डिस्ट्रैक्ट नहीं होंगे।
आप एक यूनिवर्सिटी ऐसी चूज़ करेंगे जो यूनिवर्सिटी डिसेंट हो, हॉस्टल फैसिलिटी वहाँ आपको अच्छी मिल रही हो। क्यों? क्योंकि यूनिवर्सिटी के बाद हॉस्टल ऐसी जगह है जहाँ आपने स्टडी करना है, हॉस्टल फैसिलिटी भी मैटर करता है। इसके अलावा यूनिवर्सिटी अच्छी है, हाईटेक इक्विपमेंट वहाँ पे लैब में मिल रहा है आपको, क्लासरूम अच्छे हैं, स्टूडेंट टीचर रेशियो अच्छा है। तो इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे जो एक यूनिवर्सिटी को डिसेंट बनाती है। अब यूनिवर्सिटी आपको अच्छी मिल गई, अब आधा वर्क हो गया, आधा वर्क आपने अपने आप करना है सेल्फ स्टडी करके। यूनिवर्सिटी जो स्टडी कर, करा रही है, जो वहाँ क्लासेस हो रही हैं, उनको प्रॉपर समझ के, क्लासेस अटेंड करके, सिलेबस कंप्लीट करके, और जितना आप मेहनत कर सकते हैं उतना मेहनत करके, तब आप सक्सेसफुल डॉक्टर बनेंगे और कोई नहीं रोक सकता। क्योंकि ऐसे वो बच्चे हैं जिन्होंने इन चीज़ों का ध्यान रखा, डे वन उनको चीज़ें समझ में आ गई कि अब्रॉड में उनको क्या मिलने वाला है, आगे फ्यूचर में जब इंडिया आएंगे, licensing exam clear करेंगे तो पीजी के लिए उनका कंपटीशन किन बच्चों से होने वाला है, उन बच्चों से जो यहाँ एम्स में या मौलाना आज़ाद में, अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में या अच्छे private college, medical private college India में पढ़ रहे हैं। ये चीज़ें उनका स्टैंड क्लियर था डे वन से, और वो आज इंडिया में सक्सेसफुल डॉक्टर हैं, पीजी भी कंप्लीट कर चुके हैं अपनी। ये उनका एक्सपीरियंस था। क्यों? क्योंकि MBBS study abroad, अगर आप सक्सेसफुल डॉक्टर जिस दिन बन जाते हैं, एमसीआई एग्जाम क्लियर कर लेते हैं, उस दिन आपका रिज्यूम ना इंडियन मेडिकल ग्रेजुएट से स्ट्रॉन्ग रिज्यूम बनता है। कैसे? आप अब्रॉड जा रहे हैं, आप उस कंट्री की लैंग्वेज को भी सीख रहे हैं, एक एक्स्ट्रा लैंग्वेज भी आपने सीखा, उतना अच्छा क्लिनिकल या सिलेबस वो नहीं आपको उतने अच्छे से पढ़ाया गया जितना इंडिया के इंडिया में मेडिकल स्टूडेंट को पढ़ाया जाता है। उसके बावजूद भी आपने वहाँ से डिग्री कंप्लीट की। आप अपने रिज्यूम में लिख रहे हैं कि उस कंट्री की भी अब licensing exam को आप क्लियर करेंगे, लैंग्वेज भी एक्स्ट्रा आती है आपको, आप इंडिया में आके भी फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट एग्जामिनेशन को भी क्लियर किया है, ये भी आप रिज्यूम में लिखेंगे जो कि इंडियन मेडिकल ग्रेजुएट नहीं लिख रहे हैं ना। तो ये आपका रिज्यूम इंडियन मेडिकल ग्रेजुएट से स्ट्रॉन्ग होता है। इस चीज़ को समझना है और इस चीज़ को जो बच्चा समझ गया वो सक्सेसफुल डॉक्टर है और मेहनत करेगा वो जाके। तो ये एक गुड ऑप्शन है MBBS study abroad उन बच्चों के लिए जो पढ़ने वाले हैं, जो मेहनत करने वाले हैं, जो अपने ड्रीम को लेके बिल्कुल स्टैंड क्लियर करके चल रहे हैं, उनके लिए गुड ऑप्शन है। फिर बैड ऑप्शन, बैड ऑप्शन भी उन बच्चों के लिए है जो सिर्फ एक हॉलीडे डेस्टिनेशन समझ के अब्रॉड जा रहे हैं, उनको अपने टाइम की कीमत नहीं पता, उनके पेरेंट्स पैसा लगा रहे हैं उस चीज़ को नहीं समझ रहे हैं, अपने पेरेंट्स या अपने सपनों को नहीं समझ रहे हैं, बाहर जा रहे हैं, डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, यूट्यूबर्स बन रहे हैं, एजेंट बन रहे हैं, जो पढ़ाई का टाइम है उसमें नहीं पढ़ रहे हैं, सिलेबस कंप्लीट नहीं कर रहे हैं, दो दो तीन तीन साल तक किताबें खोल के नहीं देख रहे हैं, इस गलतफहमी में हैं कि बाद में कंप्लीट कर लेंगे, कॉप अप कर लेंगे, जिनको नहीं पता कि छः महीने में छः साल की स्टडी नहीं हो पाएगी उनसे, जो ऐसे लोगों को मेंटोर बना रहे हैं जो खुद मेडिसिन करने गए थे, अब एजेंट बन गए हैं, कंसल्टेंसी चला रहे हैं। तो आप समझ रहे हैं उन बच्चों को क्या होगा? समझ नहीं है, बच्चों की गलती नहीं है, कुछ लोग भी उनको ऐसे मिल जाते हैं, सोसाइटी ऐसी मिल जाती है, मेंटोर ऐसे मिल जाते हैं, और फिर बच्चे जल्दी समझ नहीं पाते, और जब समझते हैं तब तक वो लेट हो चुके होते हैं। फिर वो इंडिया आते हैं, फिर यहाँ पे किताबें खोलते हैं, पढ़ते हैं, चार चार पाँच पाँच साल तक कोचिंग लेते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सभी बच्चे चार चार पाँच साल, साल दो साल, वो बच्चे ये तो मैं कह सकता हूँ जो नहीं पढ़ रहे वो फर्स्ट अटैम्प्ट में तो नहीं क्लियर कर पा रहे हैं। तो ये चीज़ें हैं, ये आपने अच्छे से समझना है। गुड ऑप्शन और बैड ऑप्शन का क्या डेफिनेशन था ये मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। आपने अपने फेवर में कौन सा ऑप्शन लेना है, गुड या बैड, ये आप पे डिपेंड करता है। तो MBBS study abroad good option और बैड ऑप्शन। अब काफ़ी पेरेंट्स के मन में ये होता है कि कंसल्टेंसीज को लेके कि वो गलत करते हैं, फ्रॉड करते हैं, चीटिंग करते हैं, सही इन्फॉर्मेशन नहीं देते हैं, और ये सच है, नहीं देते हैं, होता है ऐसा, तभी तो आप लोगों के मन में डर रहता है। इसके लिए भी आपको एक अच्छा कंसल्टेंट चूज करना पड़ेगा, ट्रैक रिकॉर्ड चेक करना पड़ेगा, आपको ये देखना पड़ेगा कि जो कंसल्टेंसी के थ्रू आप एडमिशन ले रहे हैं वो कंसल्टेंसी यूनिवर्सिटी या वहाँ के जो ऑफिशियल कॉन्ट्रैक्टर है उनके साथ जुड़ा हुआ है या नहीं है। ऐसा तो नहीं है कि आप ऐसे किसी कंसल्टेंसी को बच्चा दे रहे हैं जो किसी और को दे रहा है, फिर वो किसी और को दे रहा है, फिर यूनिवर्सिटी तक बच्चा पहुंच रहा है, और सबसे आप इतने बच्चों के, इतने लोगों के बीच में जब बच्चा घूम के जाएगा तो डेफिनेटली आप कम्युनिकेशन कैसे कर पाएंगे, कम्युनिकेशन गैप होगा, बच्चों को प्रॉब्लम होगी। बच्चा जब जाता है प्रॉब्लम फेस करता है, ट्रबल करता है, लेकिन सेटल तो हो जाता है। लेकिन जब आप पैसा दे रहे हैं, कंसल्टेंसी चार्ज पे कर रहे हैं, तो बच्चा आप कंसल्टेंट इसलिए चूज कर रहे हैं ना कि आपके बच्चा जेन्युइनली अच्छे से पहुंचे, उसकी सारे जो वर्क है, एडमिशन प्रोसेस है, अच्छे से कंप्लीट हो। तो ऐसा कई बार नहीं होता है, बिकॉज आप लोग parents, as a parents student को चीज़ें अच्छे से नहीं मालूम होती है, वो फैंसी बातों में आ जाते हैं, यूट्यूबर एजेंट जो स्टूडेंट गए थे उनके चक्करों में आ जाते हैं। अभी आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ। दिल्ली में मैं, मेरी कंसल्टेंसी दिल्ली लोकेटेड है और दिल्ली का ही एक कंसल्टेंसी है जिनके थ्रू लास्ट ईयर एक स्टूडेंट गया था, और ये मुझे एक स्टूडेंट, उसके जो जूनियर फ्रेंड जो मेरे थ्रू एडमिशन ले रहा है, जो मेरे ऑफिस विजिट करके गया है, उसने मुझे बताया कि सर मेरे फ्रेंड के साथ तो ऐसा हुआ कि एडमिशन हो गया, जब वो यहाँ दिल्ली एयरपोर्ट से गया तो वहाँ मॉस्को एयरपोर्ट पे उसे कोई लेने भी नहीं आया, वहाँ जब एयरपोर्ट पे पहुँचा तो रिस्पॉन्स नहीं मिला कंसल्टेंसी की तरफ से, वो फिर जैसे तैसे यूनिवर्सिटी तक पहुंचा, हॉस्टल पहुंचा और चीज़ें ठीक रही, लेकिन इन बिटवीन उसको बहुत ट्रबल करना पड़ा। तो ऐसा मेरे साथ तो नहीं होगा। मैंने उसको बोला कि डेफिनेटली नहीं होगा, नहीं होगा, आपने रिसर्च किया है, मुझे जाना है, मेरे बारे में समझा है, तभी आज मेरे ऑफिस में बैठे और मुझसे जो आपकी एक्सपेक्टेशन है वो मैं फुलफिल करके दूंगा। तो बच्चे ने हमें चूज़ किया। अगर वो कंसल्टेंट इन चीज़ों को समझता, बच्चे को सर्विस देता, तो उस कंसल्टेंट के थ्रू लास्ट ईयर अगर उसका फ्रेंड गया तो हो सकता है ये बच्चा भी उन्हीं के थ्रू जाता। हमारे पास जो बच्चे आते हैं ऐसे ही आते हैं, पूछ के आते हैं, जान के आते हैं, रेफरेंसेस ट्रैक रिकॉर्ड देख के आते हैं। तो कंसल्टेंसी यहाँ मैं ये नहीं बोलूँगा कि सारे गलत हैं सारे अच्छे हैं, हर जगह आपको अच्छे गलत मिलते हैं, लेकिन आपने अपना दिमाग लगाना है, खुद से सोचना है किसका नॉमिनल चार्ज है, किसका रीजनेबल वन टाइम चार्ज है। मैं यहाँ आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आप हमारे थ्रू ही एडमिशन लीजिए, आप जिसके भी थ्रू एडमिशन लीजिए, अपना दिमाग लगाइए, सोचिए, समझिए और तब एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट कीजिए।
और फिर अगर आप ऐसा करते हैं तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपके बच्चे का आपका admission process hassle free complete होगा, यूनिवर्सिटी में स्टडी जर्नी अच्छी निकलेगी। तो ये था MBBS study abroad good option और बैड ऑप्शन, जो आप पे डिपेंड करता है आपने अपने फेवर में क्या लेना है। गुड ऑप्शन लेना है तो कैसे लेना है, किन बातों का ध्यान रखना है, क्या गलतियां आप करेंगे जो ये गुड ऑप्शन आपके लिए बैड ऑप्शन हो जाएगा। तो इन चीज़ों को अच्छे से समझें और सही डिसीजन लें। यहाँ आपका पैसा भी लग रहा है और आपका टाइम भी लग रहा है, और टाइम छोटा मोटा कोर्स नहीं है, साल दो साल तीन साल, साढ़े सात साल आठ साल आपके लगने हैं, छः साल वहाँ इंडिया में, एक साल इंटर्नशिप, licensing exam, तो टाइम बहुत बड़ा है। और अगर ये टाइम आपने वेस्ट कर दिया तो काफ़ी ऐसे बच्चे होते हैं जो फिर टूट भी जाते हैं, कॉप अप नहीं कर पाते हैं। और ये सच है, ये गुड ऑप्शन बैड ऑप्शन का रियलिटी है MBBS abroad का। तो आपको एक अच्छा ऑप्शन मिल रहा है ड्रीम फुलफिल होने का, इंडिया में सीट नहीं मिल रही है, सेकंड ऑप्शन है, इस ऑप्शन को यूटिलाइज अच्छे से करें और अपने फेवर में लें। गाइस, बहुत सारे पेरेंट्स और स्टूडेंट्स सोचते हैं कि Boson Meditech के थ्रू एडमिशन लें। यहाँ मैं अगर एक और डर आपके मन में जो रहता है उस पर डिस्कस करता हूँ। ओवर द कॉल डिस्कशन होती है, आप हमसे पूछते हैं कि सर आपका ऑफिस कहाँ है, मैं बोलता हूँ दिल्ली है, आप किसी और सिटी में हैं इंडिया से, और आपको लगता है इतना दूर कैसे जाएंगे, कैसे एडमिशन ले। हर साल मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा, एवरी ईयर बहुत से ऐसे बच्चे हैं इंडिया में अलग अलग सिटीज़ से जो हमारे थ्रू Boson Meditech के थ्रू एडमिशन लेते हैं। ऑनलाइन एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट होता है, hassle free admission process complete होता है, यूनिवर्सिटी तक हम लेके जाते हैं, स्टडी जर्नी उनकी अच्छे से होती है। कैसे ऑनलाइन एडमिशन प्रोसेस आपने हमारे थ्रू कंप्लीट करना है, स्टेप बाय स्टेप मैं ओवर द कॉल आपको हर चीज़ एक्सप्लेन करूंगा। आप एडमिशन के लिए कुछ क्वेरी है, नीचे दिए गए नंबर पे मुझे डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। हमारी सभी इन्फॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। अगर आप चाहते हैं कि आप डॉक्टर बने, अच्छे से पढ़ें, तब आप हमें चूज़ कर सकते हैं। जेन्युइनली मैं चाहता हूं कि जो बच्चा हमारे थ्रू एडमिशन ले वो पढ़े और सक्सेसफुल डॉक्टर बने। यहाँ आपका पैसा टाइम लग रहा है, और जब आप इंडिया आ रहे हैं, एग्ज़ाम क्लियर नहीं होता है, मैं उन बच्चों से जो बच्चे अभी एमसीआई एग्ज़ाम नहीं क्लियर कर पा रहे हैं, जब मेरी बात होती है मुझे उनके लिए जेन्युइनली बुरा लगता है। और जो बच्चे सक्सेसफुल डॉक्टर हैं मैं उनके लिए प्राउड भी फील करता हूँ। कुछ ऐसे मेरे अपने बच्चे भी हैं। तो आई होप गाइस वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव हो। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.